जय हिंद दोस्तों। तो आज यह इंट्रोडक्शन क्लास का पार्ट टू है, जिसमें हम झारखंड के उन नए जिलों के बारे में जानेंगे जिनका निर्माण झारखंड गठन के बाद हुआ था। छह नए जिले कौन कौन थे? पहले लातेहार, जामताड़ा, सिमडेगा, सरायकेला खरसावां, खूंटी और रामगढ़। तो आप बताएं कि लातेहार किस जिला से अलग हुआ था?
पलामू।
जामताड़ा किस जिला से अलग हुआ था?
दुमका।
सिमडेगा किस जिला से अलग हुआ था?
गुमला।
सरायकेला खरसावां किस जिला से अलग हुआ था?
पश्चिम सिंहभूम।
खूंटी किस जिला से अलग हुआ था?
रांची।
और रामगढ़ किस जिला से अलग हुआ था?
हजारीबाग।
आपके समक्ष जो सीरियल नंबर वन से फोर तक दिख रहा है, लातेहार, जामताड़ा, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां, इनका निर्माण जो है सो 2001 ईस्वी में हुआ था, जबकि खूंटी और रामगढ़ इनका निर्माण 2007 ईस्वी में हुआ था। तो ये नए जिले थे जिनका निर्माण झारखंड राज्य के गठन के बाद हुआ था। अब आगे हम लोग जानेंगे झारखंड के राजकीय प्रतीक के बारे में। तो सबसे पहले राजकीय वृक्ष, झारखंड का राजकीय वृक्ष क्या है?
साल।
दूसरा, झारखंड का राजकीय पुष्प क्या है?
पलास।
तीसरा, झारखंड का राजकीय पशु क्या है?
हाथी।
और चौथा, राजकीय पक्षी क्या है?
कोयल।
तो हम लोगों ने जाना कि राजकीय वृक्ष क्या है, साल है, राजकीय पुष्प क्या है, पलाश है, राजकीय पशु क्या है, हाथी है, और राजकीय पक्षी क्या है, कोयल है। ये झारखंड के राजकीय प्रतीक थे। अब हम लोग चर्चा करेंगे राजकीय चिन्ह के बारे में। आगे की टॉपिक है झारखंड का राज चिन्ह। यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है हर एक एग्जाम्स के लिए। इसके पीछे कारण यह है कि यह नया राज चिन्ह है। इसका अनावरण जो है सो 15 अगस्त 2020 को किया गया था। आप समझ सकते हैं कि आने वाले एग्जाम्स के लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए झारखंड के इस नए राज्य चिन्ह के हर एक पहलू को समझते हैं। यह झारखंड का राज्य चिन्ह वृत्ताकार बनाया गया है। जो वृत्ताकार पहला खंड है उसमें झारखंड सरकार हिंदी में और गवर्नमेंट ऑफ झारखंड नीचे इंग्लिश में लिखा गया है। उसके बाद वाला खंड में 24 हाथियों का सिंबल बनाया गया है। उसके बाद वाला खंड में 24 पलाश के फूलों का सिंबल बनाया गया है। उसके बाद वाला खंड में 48 नर्तकों का सिंबल बनाया गया है। और अंतिम वाले खंड में जो है 60 सफेद वृत्तों का निर्माण किया गया है और बीच में अशोक स्तंभ का सिंबल का निर्माण किया गया है। अब ये इमेज जो है सो मेरे हाथों से ड्रॉ की गई है। इसका क्लियर इमेज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके देख सकते हैं। आगे देखते हैं कि इन सिंबलों का महत्व क्या है। सबसे पहले तो इस राज चिन्ह को गोलाकार क्यों रखा गया है, वृत्ताकार क्यों रखा गया है? तो वृत्ताकार प्रतीक है राज्य की प्रगति का। अगला, इस राज चिन्ह में हरे रंगों का प्रयोग किया गया है। हरा रंग प्रतीक है हरी भरी धरती एवं वन संपदा का। अगला, जो 24 हाथियों को दिखाया गया है वह प्रतीक है ऐश्वर्य और संसाधन का, ऐश्वर्य और प्राकृतिक संसाधन का। अगला, जो प्लास का 24 प्लास के फूल दिखाए गए हैं वो प्रतीक है प्राकृतिक सौंदर्य का। अगला, जो 48 नर्तक का सिंबल दिखाया गया है वह प्रतीक है सौर चित्रकारी का। अंतिम चक्र में 60 सफेद वृत्तों का निर्माण किया गया है। इस तरह से हमारा राज्य चिन्ह जो है सो पूरी तरह से कंप्लीट होता है। क्लास से आपको जानकारी मिली हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।